2022 विधानसभा चुनाव का रन अपने अंतिम दौर में पहुंच चुका है। पौड़ी के कोटद्वार विधानसभा सीट पर अब त्रिकोणीय मुकाबले की ओर अपना इशारा कर रही है। कांग्रेस भाजपा को सीधी सीधी टक्कर निर्दलीय प्रत्याशी धीरेंद्र सिंह चौहान से मिल रही है, जिनसे बात की हमारे संवाददाता मुकेश बचैती ने।
2022 विधानसभा चुनाव का रण अब शुरू हो गया है। आज हम अपनी पदयात्रा में पहुंचे हैं कोटद्वार विधानसभा में। आज हमारे साथ मौजूद हैं भाजपा के पूर्व जिला अध्यक्ष धीरेन्द्र चौहान जी। हम उनसे जानना चाहेंगे कि कोटद्वार की विधानसभा में वे निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में उतरे हैं, किस तरह की चुनौती वे राष्ट्रीय पार्टी को दे रहे हैं और किस तरह का समर्थन उनको जो कोटद्वार विधानसभा के लोग हैं उनके द्वारा दिया जा रहा है। चौहान जी, आपका newz studio में स्वागत है।
धन्यवाद।
चौहान जी, आप लंबे समय से भारतीय जनता पार्टी के साथ रहे हैं। फौजी जो एक वोट बैंक भाजपा का था वो आपके साथ रहा है, मगर इस बार कहीं ना कहीं जो फौजी वोट बैंक था वो भाजपा को छोड़कर आपके पक्ष में आया है। 2022 विधानसभा चुनाव में किस तरह से देखते हैं आप?
देखिए, हर कार्यकर्ता मेहनत करता है, जनता के साथ में जुड़ा रहता है। भारतीय जनता पार्टी बहुत अच्छी पार्टी है, संगठनात्मक पार्टी है, लेकिन चुनाव के समय में कुछ गलत निर्णय हो जाते हैं, उसके कारण समाज पे फर्क पड़ता है। हमें एक एक सीट बहुत कीमती है। ये सीट जो कोटद्वार की है, इसमें पिछले पाँच सालों में क्योंकि जनता थोड़ा नाराज़ थी और उन्होंने मन बनाया था कि इस बार हमारा प्रत्याशी लोकल होना चाहिए, हमारे बीच का होना चाहिए, और पार्टी ने जो जनता है उसकी आवाज़ को, कार्यकर्ताओं की आवाज़ को नकार दिया और दिल्ली से एक फिर दोबारा से प्रयोग करते हुए पैराशूट प्रत्याशी थोप दिया। इससे कोटद्वार की जनता बहुत नाराज़ है। भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता भी नाराज़ हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता संगठन के लोग हैं, झंडा डंडा बोगना है, पार्टी के साथ खड़ा रहना है उनको, तो वो खड़े हैं पार्टी के साथ, अंदर से नहीं है खुश, अंदर से खुश नहीं है। और जिस दिन ये निर्णय हुआ था कि टीवी में आया कि रितु खंडूरी जी का यहाँ पे हुआ है, उसी दिन यहाँ पे लोगों ने हथियार डाल दिए थे कि ये सीट हम गंवा चुके हैं, ये गिफ्ट कर दिए हमने कांग्रेस को। और फिर बहुत सारे बुद्धिजीवी मेरे पास आए और उन्होंने कहा कि अब हमारे पास एक ही विकल्प है कि आप निर्दलीय चुनाव लड़ें और हम आपका साथ देंगे, एक तरफा वोट करेंगे और इस सीट को बचाएंगे। उनके कहने पे मैंने नामांकन किया है। और अब आगे जैसे जैसे हो रहा है तो पूर्व सैनिक हैं, बहुत सारे अर्धसैनिक बलों के लोग हैं, वो चंदा भी इकट्ठा कर रहे हैं, कोई पेंशन कर रहा है, जितने भी पैसे हो रहे हैं, मेरे पास भी हैं कुछ पैसे, और हम सब मिल के ये चुनाव लड़ रहे हैं। जब लोगों ने चंदा इकट्ठा करना शुरू किया तो उन्होंने कहा कि अब ये चुनाव धीरेन्द्र चौहान का नहीं है, ये चुनाव कोटद्वार की जनता का हो गया है। और अब कोटद्वार की जनता चुनाव लड़ रही है। एक तरफ राष्ट्रीय पार्टियां हैं और एक तरफ कोटद्वार की राजनीतिक पार्टियों से भारी बहुमत से जीतने वाली है।
चौहान जी, बात की जाए राष्ट्रीय पार्टियों की बात की जाए तो कांग्रेस कांग्रेस से पूर्व कैबिनेट मंत्री सुरेंद्र सिंह नेगी आपके सामने हैं और जो आपके करीबी रहे हैं भुवन चंद खंडूड़ी जी की बेटी आपके सामने, किस तरह से देखते हैं कि किस तरह से इन दोनों को पार कर पाएंगे आप?
देखिए, मैं यही बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि हम प्रजातंत्र देश में रह रहे हैं और प्रजातंत्र देश में जनता सर्वोपरि होती है, राजनीतिक पार्टियां सर्वोपरि नहीं होती हैं। और जब राजनीतिक पार्टियां अपना अधिकार थोपने लगती हैं जनता के ऊपर, जनता से पूछ के, जनता की सहमति से काम नहीं करती हैं, तो जनता फिर अपना रूप दिखाती है और वो रूप इस बार कोटद्वार की जो जनता है वो दिखाने वाली है। अब आप देखिए, उदाहरण के लिए कांग्रेस एक बहुत बड़ी पार्टी है। कोटद्वार में कांग्रेस के जो प्रत्याशी हैं, मैं उनका बहुत सम्मान करता हूं, लेकिन वो जब बच्चे थे, 21 साल के थे, वो राजनीति में आए, विधायक बने, चार-चार बार, पाँच-पाँच बार विधायक बने, दो बार मंत्री बने, कोटद्वार की जनता ने उन्हें सराहा है। लेकिन अब वो तिहत्तर साल के हो गए हैं और इतना लंबा समय में अब कोटद्वार की जनता ये कह रही है कि क्या दूसरे बच्चे नहीं थे, क्या दूसरे लोग नहीं हैं कि जो आगे आने चाहिए, समाज का प्रतिनिधित्व करना चाहिए? मैं ही मैं हूँ, वही वही है। और कांग्रेस पार्टी उनको कोई दिखाई नहीं देता है दूसरा कार्यकर्ता। ये लोग बोल रहे हैं, मैं नहीं बोल रहा हूँ ये। और यही चीज़ है थोपने वाली कि नहीं, ये हमारा कैंडिडेट है, आपके पास कोई विकल्प नहीं है, इसी को आपको वोट करना है, आप बताएं। और दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी है जो बार-बार दिल्ली से पैराशूट प्रत्याशी जनता के ऊपर थोप रही है। जनता ऊब चुकी है इन दोनों के राजनीतिक पार्टियों के इस निर्णय से, और इस बार जनता मन बना चुकी है कि हम दोनों राजनीतिक पार्टियों को सबक सिखाएंगे और हम खुद चुनाव लड़ रहे हैं सिलेंडर के रूप में। और जब राजनीतिक पार्टी और जनता के बीच में चुनाव होगा तो कोटद्वार की जनता ये चुनाव जीतेगी।
बहुत बहुत धन्यवाद newz studio से बात करने के लिए चौहान जी। हमारे साथ कुछ भूतपूर्व सैनिक भी मौजूद हैं जो इस समय खुलकर निर्दलीय प्रत्याशी धीरेंद्र सिंह चौहान जी का समर्थन कर रहे हैं। कुटनाले जी, newz studio में आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद है आप लोगों को।
कुटनाले जी, माना जाता था कि जो फौजी वोट बैंक है वो बीजेपी का काफ़ी कटर रहा है। इस बार निर्दलीय रूप में धीरेंद्र चौहान जी ने अपनी ताल ठोकी है। किस तरह से फौजी का धीरेन्द्र जो निर्दलीय प्रत्याशी है धीरेंद्र सिंह चौहान जी के साथ जुड़ते जा रहे हैं?
शुरू से ही फौजी हम ही सब बीजेपी के साथ में रहा है, क्योंकि जो भी निर्णय होते थे वो सब हमारे पक्ष में लिए जाते थे और हम भी उसी पक्ष में, आज भी हम उसी पक्ष में चल रहे हैं। लेकिन हमारे साथ में जो जो भी हुआ उसके लिए हमको विशेष तरह जिनके लिए मेहनत कर रहे थे कि हमारे क्षेत्र का जो विकास करेंगे, हमारे क्षेत्र में जो आगे बढ़ेंगे तो हम लोगों को भी वैसी सुविधाएं मिलेंगी। अगर वो नहीं हो पाए तो हम जिनके लिए पूरे पहले से ही तैयारी कर रहे हैं और नाम भी उन्हीं का चल रहा था कि हाँ ये आ रहे हैं क्षेत्र में, ये आ रहे हैं, नाम भी प्राथमिकता प्राथमिकता से उन्हीं को देख रहे थे। लेकिन ऐन मौके पे जब ये चीज़ हो गया कि भाई ये नहीं हुआ तो मतलब जो मिलना चाहिए था वो उनको धीरेन्द्र चौहान जी को नहीं मिला। उसके बाद में हम लोगों ने तुरंत ही एक सभा किया आपसी फौजियों में जितने फौज के थे हम एक निर्णय लिया। उन्होंने कहा ठीक है इस बार देखना है या तो इधर का जोर या उधर का जोर, क्योंकि हमेशा ये धोखा इनके साथ में होया होता आया है। इसलिए हम लोगों ने यही निर्णय किया कि हम अपनी तरफ से चौहान जी को कैसे भी यहाँ से लड़वाएंगे।
newz studio को कहना है कि हमारे चौहान जी, धीरेंद्र सिंह चौहान जी काफ़ी समय से स्थानीय लोगों से, गांव-गांव से जुड़े हुए हैं। आज से नहीं, कई सालों से ये। अभी मेरा कहना यही है कि और पार्टियां कहाँ थी कोरोना काल में, जो है जितना भी बेचारों से इनसे राशन हुआ या जो भी इनसे सुविधा हुई, इन्होंने यहाँ पे बेचारे आए, खैर खबर ली और उनका सुख दुख का हाल पूछा और जो भी इनसे बन पड़ा है, तेल चावल चीनी जो भी हुई, इन्होंने बेचारे ने आकर के। और पार्टियां कहाँ थी वे आकर के उन्होंने एक बार भी ये आकर के ये नहीं देखा कि भाई कोरोना काल में भाई गरीब लोगों का या गरीब मेरे जनता का क्या हो रहा है। आज वो वोट पर चिल्लाते हैं कि हमें हमारी बोक्सा जनजाति, हरि हरिजन है और ये मोमडन हमारे हैं। मैं इस चीज़ को नहीं मानता हूँ, मैं उस चीज़ को मानता हूँ, देखो जो समय में खड़ा हो जाए।
तय है कि 2022 विधानसभा चुनाव का जो रण कोटद्वार विधानसभा क्षेत्र में छिड़ने वाला है, वे दोनों ही राष्ट्रीय पार्टियों के लिए आसान नहीं होने वाला है। एक तरफ बोक्स, बोक्सा जनजाति ने अपना पूरा समर्थन निर्दलीय प्रत्याशी धीरेन्द्र चौहान को दे दिया है, तो इतना आने वाले ये आने वाला समय ही बता पाएगा कि कौन से मतदाताओं को कौन सी पार्टी रिझाने में कामयाब हो पाई है। कोटद्वार से newz studio के लिए मुकेश बछेती की रिपोर्ट।
उत्तराखंड के मुद्दे रोजगार से कामगार तक, पर्यटन से पर्वतों तक, सत्ता के गलियारों से हर गांव की गलियों तक, कर्णधारों की कलम से आम आदमी के हितों तक। और भी होगा बहुत कुछ देवभूमि से जुड़ा, देवभूमि के बारे में, देवभूमि के वासियों के साथ, सिर्फ newz studio उत्तराखंड पर खबर उत्तराखंड की।